नमस्कार आदाप, मैं हु सान्या खान आप देख रहे हैं प्रहाटेंस मुम्रा के शिवाजी नगर में आज दोपहर करीब दो से तीन बजे के बीच एक दिल देला देने वाली खबर सामने आई है शिवाजी नगर के शिव विला सदन इमारत के चोथी मंजिल पर एक बुजूर वक्ती ने फासिल लगा कर आत्म हत्या कर ली मृतक का नाम अब्दुल जैनुद्दीन कोटवाला उम्र लगभग 70 वर्ष बताई जा रही है आपको बता दे कि मृतक अब्दुल जैनुद्दीन कोटवाला अपने एक बेटे आसिव जैनुद्दीन उम्र करीब 40 वर्ष के साथ शिव विला सदन के चोथे मंजिल पर रहते था और इनके परिवार के लोग कादर पेलेश और अमृत नगर में रहते हैं परिवार वालों के बताने के अनुसार इनका किसी के साथ कोई बात विवात नहीं था आज दुपहर में आसिव जैनुद्दीन अमृत नगर अपनी बेहन के घर गई थे और जब वापिस अपने घर शिवाजी नगर लोटा तो देखा कि उसके पिता घर में पंखे से फासी लगा कर आत्महत्या कर चुके थे जिसके बाद उसके परिवार वालों को जानकारी दी गई और मौके पर पुलिस भी पहुँच गई परिवार के एक सद्स ने बताया कि फासी लगाने की वज़ा किसी को मालूम नहीं है कि उन्हें किस बात की तकलीफ थी यानि फासी लगाकर आत्महत्या की वज़ा पता नहीं चल सकी है वहीं इस घटना से पूरा इलागे में संसरी मत चुकी है बरहार पुलिस ने शर्व को कबजे में लेकर पोस्माटम के लिए कलवा शिवाजी अस्पतार में भेज दिया है पुलिस वही से जाच कर रही है आखिर इस बिजुर्ग व्यक्ति ने आत्महत्या की है या फिर हत्या हुई है सच्चाई पुलिस जाच में ही सामने आएगी तो इसे के साथ प्रहार टाइम्स की सभी खबरे देखने के लिए सब्सक्राइब करें ताकि हर खबर आप तक पहुचे ताजा तकि खबरों के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और विल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें